आज हम एक कप गेहूँ के आटे से सुबह की जल्दबाजी में बच्चों के tiffin के लिए या सुबह के नाश्ते के लिए झटपट नाश्ता कैसे बनाते हैं ये देखेंगे। ये बनाने में बहुत ही आसान और बहुत ही कम समय लगता है। टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है। हेलो फ्रेंड्स, हम हमारे बेस्ट Kitchen Recipe में आपका स्वागत करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। चलिए अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। एक मिक्सर बाउल लिया है, उसके अंदर डाला है मैंने एक कप गेहूँ का आटा और स्वाद के अनुसार डाला है नमक और इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब बनाना है हमें इसका बैटर। हमने पानी डेढ़ गिलास पानी लिया है, अभी थोड़ा थोड़ा कर कर हम पानी डालेंगे। पानी आपको इकट्ठा नहीं डालना है, इसका पतला बैटर बनाना है, लम्स नहीं होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से बैटर बनकर तैयार है। और अब हम लेंगे एक कढ़ाई या पेन, उसको गैस पर रखा है, इसके अंदर डाला एक चम्मच तेल और हाफ टी स्पून डालिए राई। और राई तड़कने लगी, उसके बाद हमने डाला एक मीडियम साइज़ का प्याज और साथ में ही हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच कुटा हुआ दरदरा अदरक। अदरक हमें कूट कर ही डालना है, इसे भी मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम डालेंगे अपनी पसंद के अनुसार जो भी सब्जी आप पसंद करते हैं। आधी कटी हुई शिमला मिर्च डालिए, एक कटा हुआ मीडियम साइज़ का टमाटर। आप जो भी सब्जी पसंद करते हैं आप वो डाल सकते हैं। और इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तीन चार कड़ी पत्ता डाला है। सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, सब्जियों में क्रंच बना रहना चाहिए। स्वाद के अनुसार डालें नमक। इस स्टेज पे हम कर देंगे गैस को बंद और इसे डालेंगे हम बैटर में। गैस को अब कर देते हैं बंद और देखते हैं हम बैटर को चेक कर लेते हैं। बैटर में डाला है हमने आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और डालेंगे ये पकी हुई सब्जी। सब्जी आप आपकी पसंद के अनुसार कोई सी भी डाल सकते हैं, गाजर, पत्ता गोभी, जो भी। अब डाला है हमने कटा हुआ हरा धनिया और इन्हें अच्छे से कर देंगे मिक्स। अभी बैटर गाढ़ा है इसलिए हम आधा गिलास जो पानी बचा था उसे डाल देंगे। टोटल हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। बैटर हमें पतला ही चाहिए। ये देखिए इस तरह से हमारा बैटर होना चाहिए। परफेक्ट बेसन बैटर बनकर तैयार हुआ है। अब हम लेंगे एक पेन, पेन को हल्का सा ग्रीस कर लेंगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाना। अब डालेंगे हम बैटर, इस तरह से चम्मच से डाल दे और इसे हल्के से फैला दे, जैसा कि आप डोसा बनाते हैं। एक तरह से ये चीले की तरह ही बनकर तैयार होता है। एक साइड सिकेगी उसके बाद ही हम इसके ऊपर हल्का सा तेल लगाएँगे, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगाना है। और ये देखिए अब ये एक साइड से हमारी पक चुकी है और अब हम इसकी साइड पलट देंगे। कितनी आसानी से निकल रहा है। और ये देखिए बिल्कुल कम तेल में नाश्ता बनकर तैयार हुआ। ये बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है और बहुत ही टेस्टी भी लगता है। बच्चों के tiffin के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। ये देख सकते हैं इसे अलट पलट कर कर हमने बना लिया है और इस तरह से हमारा सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। देख सकते हैं कि सारा नाश्ता कितना सुंदर दिख रहा है और देखने सुंदर के साथ साथ ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी होता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो अपनी इसे ज़रूर बनाइए और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करिए और टेस्टी हेल्दी नाश्ते को बनाएं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए।